प्रिहार में फिलहाल कैबिनेट का विस्तार नहीं होगा सियम नितीश कुमार ने खुद सभी अटकलों पर विराम लगा दिया है दरसल नई सरकार की गठन के बाद से लगतार मंत्री मंडल के विस्तार को लेकर विपक्षी दल सवाल खड़े कर रहे हैं और सरकार पर हमलावर हैं वही दूसरी और कैबिनेट के विस्तार को लेकर कई तरह के कयास भी लगाये जा रहे थे लेकिन सियम नितीश ने इस मसले पर बोलते हुए कहा है कि अभी तक मंत्री मंडल के विस्तार को लेकर बीजेपी की ओर से कोई प्रस्ताव नहीं आया है और अभी तक इस पर कोई बात चीद भी नहीं हुए है ऐसे में फिलहाल कैबिनेट विस्तार की कोई योजना नहीं है साथ ही उन्होंने आगे कहा कि यदी बीजेपी की ओर से मंत्री मंदल वस्तार को लेकर कोई प्रस्ताओ आएगा तब इस मसले पर चर्चा करने के बाद कैबिनेट का वस्तार किया जाएगा बता दे की नई सरकार गठन के बाद सीम नितीश दो डिप्टी सीम समेत बीजेपी हम और वी आईपी कोटे से बने मंत्रियों के साथ सरकार चला रहे हैं वही मुख्य मंत्री के इस बयान के बाद अब ये कयास रगाए जा रहे हैं कि फिलहाल खरमास होने की वज़े से एक महीने तक मंत्री मंदल का वस्तार नहीं किया जाएगा ऐसे में अब 14 जनवरी के बाद ही मंत्री मंदल के वस्तार की संभावना है